आज Yummy Bake में बन रही है अमेजिंग सी रेसिपी। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा White Sauce Pasta। बहुत से फ्रेंड्स ने मुझे कमेंट किया कि मैम आप मुझे white sauce pasta, red sauce pasta बनाना सिखाएं। तो आज मैं आप सब फ्रेंड्स के लिए White Sauce Pasta recipe लेकर आई हूँ, वो भी बहुत आसान तरीके से। पास्ता बच्चे हो या बड़े सभी का फेवरेट होता है। वैसे तो पास्ता हर कोई घर में बनाता है, पर घर के पास्ता में और रेस्टोरेंट के पास्ता में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। घर के पास्ता में वो बात नहीं आ पाती, या तो वाइट सॉस अच्छे से नहीं बनती, या पास्ता ज़्यादा थिक हो जाता है, या पास्ता ज़्यादा कुक हो जाता है जो खाया भी नहीं जाता है। आज मैं आपको बिल्कुल होटल जैसा प्रॉपर रेशो के साथ पास्ता बनाना सिखाऊंगी, जिससे आप घर में इतना tasty yummy white sauce pasta बना लेंगे, वो भी बहुत आसानी से। चलिए शुरू करते हैं। White Sauce Pasta बनाने के लिए हम लेंगे एक कप पेने पास्ता। मार्केट में पास्ता बहुत ही डिज़ाइन के आ रहे हैं, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पेने पास्ता लिया है। सबसे पहले हमें पास्ता को उबालना होगा। पास्ता उबालने के लिए हम लेंगे पैन। पैन में डालेंगे पाँच कप के करीब पानी। पानी में हम जब तक पास्ता को नहीं डालेंगे जब तक पानी में उबाल नहीं आ जाता। अब हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून नमक। मैं सारी चीज़ें रेशो से और स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ, इससे आपका पास्ता बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। साथ में डालेंगे एक टीस्पून ऑयल। आप ऑयल कोई सा भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे और पैन को ढककर रखेंगे जब तक पानी में उबाल नहीं आ जाता। लीजिए, पानी में उबाल आ गया है। अब हम इस स्टेज पर डालेंगे पास्ता। आप देख सकते हैं कि गर्म पानी में पास्ता डालते ही पास्ता ने स्टार्च छोड़ना शुरू कर दिया है। अब इसको मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे और बीच-बीच में चलाते रहेंगे, जिससे कि ये आपस में चिपके नहीं। अब हमें ये देखना है कि पास्ता पका है या नहीं, कितनी देर और पकाना है। तो इसके लिए एक ट्रिक बताती हूँ। आप एक पीस पैन में से पास्ता का निकाल लें और उस एक पीस को कट करके देखें। जब हम इसे काटेंगे तो एक वाइट रिंग्स दिख रही है, इसका मतलब अभी पास्ता पूरी तरीके से पका नहीं है, ये 80% तक पक गया है। इसी स्टेज पर हम गैस को करेंगे बंद। हमें इससे ज़्यादा पास्ता नहीं पकाना है, इससे ज़्यादा अगर पकाया तो पास्ता मैशी हो जाएगा। अब हम पास्ता को छानेंगे। पास्ता बहुत गर्म है और इसे ठंडा करना ज़रूरी है, इसके लिए हम नॉर्मल पानी से पास्ता को धो लेंगे। पास्ता के ऊपर नॉर्मल पानी डालेंगे, पास्ता ठंडा हो जाएगा। यम्मी टेस्टी पास्ता बनाने के लिए हम लेंगे कुछ हेल्दी वेजिटेबल्स। हम यहाँ पर लेंगे एक मीडियम साइज़ की चॉप्ड शिमला मिर्च, दो चॉप्ड गाजर लेंगे, तीन चॉप्ड प्याज लेंगे, साथ में लेंगे आधा कप उबले हुए स्वीट कॉर्न्स, साथ में लेंगे मोटी हरी मिर्च। ये हरी मिर्च ज़्यादा तीखी नहीं होती है, पाँच छः हरी मिर्च ले सकते हैं। छः सात लहसुन की कलियां ली हैं, उसको भी हमने बारीक काट लिया है। अगर आप कोई और भी वेजिटेबल्स यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, इसमें आप डाल सकते हैं। अब हम गैस पर रखेंगे पैन। पैन में डालेंगे दो टेबल स्पून वेजिटेबल ऑयल।
ऑयल हल्का सा गर्म हो जाए तो हम डालेंगे बारीक कटे लहसुन। एक मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। लहसुन भुन गया है। अब हम डालेंगे प्याज और गाजर। दो से तीन मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्का सा भूनेंगे। हमें यहाँ पे सब्जियों को बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, हमें हल्का सा उन्हें भूनना है। सिर्फ सब्जियाँ हल्की सी सॉफ्ट करनी है। अब हम डालेंगे बाकी बची सारी सब्जियाँ और उसे भी दो से तीन मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। लीजिए, सब्जी अच्छे से भुन गई है। याद रखिएगा, सब्जियों को हल्का सा सॉफ्ट करना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। गैस को ऑफ करेंगे और जल्दी से व्हाइट सॉस बनाते हैं पास्ते के लिए। अब हम गैस पर रखेंगे कढ़ाई। लो फ्लेम पर हम डालेंगे तीन table spoon butter. Melt butter डाल सकते हैं या बटर के क्यूब्स भी आते हैं, वो भी आप डाल सकते हैं। अगर आप मेल्ट बटर डाल रहे हैं तो तीन टेबल स्पून डालेंगे और अगर बटर के क्यूब्स डाल रहे हैं तो चार पांच बटर के क्यूब्स डालेंगे। चार पांच बटर के क्यूब्स लगभग तीन टेबल स्पून होते हैं। अब हम डालेंगे तीन टेबल स्पून मैदा, जिससे मैदा और बटर का रेशो बराबर रहे। जितना बटर लेंगे उतना ही मैदा डालेंगे। जो प्रॉब्लम आती है पास्ता बनाने में वो यही होती है, या तो सॉस पकी नहीं होती है, या कुछ ज़्यादा ही सॉस पक जाती है और गाढ़ी हो जाती है, या फिर ज़्यादा ही पतली हो जाती है। इसलिए आपको रेशो परफेक्ट बता रही हूँ। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, लगातार चलाते हुए मैदा को भूनेंगे। ज़्यादा नहीं भूनना है, बस मैदा का कच्चापन निकालना है। लगभग तीन से चार मिनट में मैदा भून जाएगी। मैदा में से हल्की हल्की खुशबू आने लगेगी तो आप समझ लीजिएगा कि मैदा भून गई है। फ्लेम को लो ही रखेंगे। अब हम डालेंगे 500 ml दूध। दूध रूम टेम्परेचर वाला ही लेना है। दूध को थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और मिक्सर से चलाते रहेंगे, जिससे कि मैदा में गांठें ना पड़े और स्मूथ सॉस तैयार हो जाए। विस्कर से अच्छे से चलाते चलाते दूध डालते जाएंगे। अब आपको एक सीक्रेट बताती हूँ, आप इस सॉस को ऐसे ही बनाकर एयर टाइट जार में भरकर रख सकते हैं और जब भी आप कभी कढ़ाई पनीर, शाही पनीर या कोई भी ग्रेवी वाली सब्जी बनाएं तो क्रीम का इस्तेमाल करने की जगह आप इस वाइट सॉस का इस्तेमाल कर सकते हैं, वाइट सॉस डाल सकते हैं। इससे सब्जी बहुत ही बढ़िया बनती है। आप बनाकर ट्राई कीजिए। इस स्टेज पर हम डालेंगे एक टीस्पून नमक और अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं हमारी सॉस मक्खन जैसे स्मूथ बन गई है। इसे चलाते रहना है। अब हम डालेंगे आधा टीस्पून चिली फ्लेक्स, आधा टीस्पून मिक्स हर्ब्स डालेंगे और अच्छे से सभी को मिक्स करेंगे। आधा टीस्पून काली मिर्च पाउडर डालेंगे। ये सब चीज़ें बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देती है। लो फ्लेम पर इसे पकाना है। आप देख सकते हैं कितनी शाइनी सॉस बनी है। अब हम डालेंगे दो टेबल स्पून मोज़रेला चीज़। चीज़ डालने से ये परफेक्ट क्रीमी क्रीमी सॉस बनेगी। अब आप सोच रहे होंगे कि हमारी सॉस पकी है या नहीं, ये कैसे पता चलेगा? इसके लिए मैं आपको एक टिप देती हूँ।
आप एक स्पून लें, इस तरीके से सॉस में डिप करें। अब स्पून की बैक साइड देखें, अगर बैक साइड पर इसकी कोटिंग लगी है तो आप समझ जाइए कि सॉस की कंसिस्टेंसी परफेक्ट है। अब आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, यही कंसिस्टेंसी सॉस की चाहिए। अब इस स्टेज पर हम डालेंगे हमारी तैयार सब्जियाँ। सब्जियों को अच्छे से सॉस में मिक्स करेंगे। अब हम डालेंगे हमारा तैयार उबला हुआ पास्ता। अब धीरे-धीरे पास्ता को वाइट सॉस में मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं एक एक पास्ता में परफेक्ट वाइट सॉस की कोटिंग है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि पास्ता मैशी हो गया या सॉस की मात्रा कम है। पास्ता को सॉस में अच्छे से मिक्स करने के बाद लो टू मीडियम फ्लेम पर दो मिनट के लिए पकाएंगे। इससे सॉस का फ्लेवर पास्ता में आ जाएगा। अगर आपको लगे कि आपकी सॉस इस स्टेज पर थोड़ी गाढ़ी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसमें हल्का गर्म दूध डाल सकते हैं और इसकी कंसिस्टेंसी को ठीक कर सकते हैं। लीजिए, हमारा White Sauce Pasta रेडी है। ये होता है असली White Sauce Pasta बनाने का तरीका। पास्ता को सर्व करेंगे। पास्ता के ऊपर डालेंगे चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनोज। लीजिए, तैयार है हमारा यम्मी टेस्टी रेस्टोरेंट स्टाइल जैसा White Sauce Pasta. इतना यम्मी होता है कि बनाते बनाते मुंह में पानी आने लगेगा। आप भी जल्दी से किचन में जाइए और White Sauce Pasta बनाइए। यकीन मानिए, आपको बनाने में बहुत मज़ा आएगा और खाने में तो बिल्कुल लाजवाब लगेगा। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ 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 अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिए। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you so much.